पाकिस्तान तो त्यारे कर देगी थी लेकिन विराड़ कुली आउट तो श्लेबर सागर इसका पता कोई नहीं था उसने रिस रफ को जब च्छेट चका मारा वो उसने मैश कहा मैश कहलाती जदबाद बलगी हलाती बलगी मैश के वाई आई विश के नहीं पाकिसानी टेम भी होगे से खिलाड़ी पिदा कर सके विराड़ को ले की तरह हम के पूरे सके दस कही लाड़ी विराड़े ही बंग जाए उसकी तरह उंत्के ले और पाकिसान जीरा कजा विद्याय गरें किसे लगें अप आपे वाउट्यों पकिस्तान कोई भी ऐस अच्छ का मार नहीं सकता ह कोली होगा तो फिर मेरे ख्याल में वान सेड़ मैच होगा स्कोर भी करता है वो टीम के लिए खेलता है अपने मुले के लिए खेलता है उसकी क्लाइयों में ऐसा अफ्जोर है वो खुद वो खुद आइडिया हो यद्धा यह चे है बलके पूरी दुनिया के प्लेयर्स को आप सिर्द कर सकते हैं ऐसलामाली को वालेकम स्लाम कैसी है मैं अच्छी हूं क्या करती है मैं मेडिकल एफ़स इस पोड़े पंए हूए मैं वास्केटबोल करती है और आंडर हूं सारी खेल थी चले मैं अपको एक विराष खोली का चिका तहाँ है और आपको याद भी आए रज त्वीन में भी बहुत आखामा रहा है फीने फॉरी वैर्द प्लेर रहा है उसने जो हरसों वर्ल्ड क्लास प्लेयर है और उस जैसा प्लेयर अबी तक दुनिया में आया नहीं ठीक है इंडिया का हम पाकिस्थान लेकिन हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि वो वर्ल्ल नमबर बेस्ट है मेरी नजर में और उन्हों ने चुका मारा उसकी की ये थी कि उन्होंने ball को time किया है उन्होंने अगर वो hard Hi特 करने की तरफ जाते टो शायद ball किए वो झार या उजाता उन्होंने ball को time किया और state पर time किया गर ball boundary के अंदर भी रह जाँ गी ठो एट-least उनको fouraren's मिल जाएंगे और वो timing थी ball commence back ball के साथ जो ball को बाहर लेगी और elevation भी च्छका होगी जीता हुआ मैच हमने इंडिया को अपने हाथों से दिया है उन्होंने चीना भी आ है विराद को ली ने उनकी बैटिंग कैसी लगी आपको देखें वो जो बहुत यच्छा बैड है एक चांस देता है बाल को अगर वो बाल अवेल करता है तो मेरे ख्याल में य कि उसके बाद वो कोई विकट पर स्टेक करने वाला यह बैड इंडिया के पास नहीं है अच्छा विराद को ली बाद करने जा रहा है विराद अपने देखा विराद को ली जो पाकिस्तान को चिके मारे हैं कैसे लगे आप है वह तो मेरा फेवरेट है अच्छे लगेगा दूर जाता है अची लाइव में नहीं है कि तारीf होती है नहीं कुछ एचले करशे में बाबार दो आजम का आप देख लें वह बहुत अच्हा खेल六 रहा है रिज्वान एशसा का नहीं में बूत strengthen काट्याम की हेवर्गशै अगर आप मीडिया के हैं तो आपको पता होगा, तो बहुत लोग तरीफ करते हैं, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे बाबराजम और रिज्वान और ये उनका इंडिया का है, सुरिया कमार यादव, ये तीन रैंकिंग पे हैं, तो ये बड़ी चीवमेंट है के पहली ती बैस्समें पाकिसान के वो हिस्ट्री में पहली डव 01 3 आर्वा इसा हुआ है पहले तीन रैंकिंग में दो बैटसमान ह囉 हाँ दूसरे नमबर पर सुर्या कमार याद हो आगया है पहले नमबर पर रही बात हम कब ऐसा बैट्समेंट पैदा करेंगे जो हमारे जीते हुए के मैच को हारे हुए मैच को जितवा सके जैसे विरात को ली के स्ट्रेडिम तो अलमस्स खाली होने लग गया था जब विरात क हैं ऐसे कम आते रहे हैं कि जो मतलब मैच को फिनिश करें उसमें एक लाला थे शाहिद अफरीदी ऐसे बैट्समेंट थे जो आके ऐसी निंग खेल जाते थे के टीम सिंगल हैंडिल मैच जी जाती थी लेकिन नो डूट आपकी बार ठीक है के बैट्समें बैटिंग का फुक लेकिन दुनिया में उसे बड़े-बड़े वैटसमें लेकिन चीज का बहुत अच्छा था पाकिसतान में वाकिकोई नहीं मार सकतां लेकिन आकिप द belongs वोन कर गी है बाकि अब तो कुछ भी नहीं हो से था जो मारा है नहीं मारा बाकि बस यह आपको क्या लगता है पाकिस्तान ऐसे प्लेडिस का पैदा कर बाएगा विरात को ली जैसे जो के सिर्फ अपने बारे में नहीं खेलते हार वे मैच को जितवा सकते हैं जैसे हम जी चु हमद आमीर था बड़ा अच्छा बूलर था यह नहीं उसको आउट कर दिया कई ऐसे प्लेड़ जो दुनिये का थर्ड बेस्ट आर्लाउंडर है उसको भी वाहिर बिठाया हुगा सर उसको वही तो मैं आपको बता रहा हूं सर स्लेक्शन पाकिस्तान में स्लेक्शन जब पाकिस्तान में स्लेक्शन जब खतम हो जाएगी तो हमारा सब कुछ अच्छा होगा टीम भी अच्छी होगी एक दो बल्ले हैं वह उसको जीतेंगे यहारेंगे कोली होगा तो फिर मेरे ख्याल में वान सेड़ मैच होगा स्कोर भी करता है वह टीम की लिए खेलता है अपने मोलकिज वेर्य कृकिट वेरी फास्ट वेरी गेम ते गुट उसमें देखे हैं वह कोली यह एक बला बहुत अच्छा बैड है वो बाल को देखता कि अभी यह जो कैप्टन एह कितने मैच्ड को यस बैट चलता है नहीं हमारे जू बैटिंग है क्लाप जा रही है अगर वह हैं एक्र मेरे के य हैल में हुआ हंए मोई बी पूरग नहीं रहा सकता कि हमारी बोलिंग बोलुंगज वह वह बहुत अच्छी है जब हमारा बैट चलता है और देखें वो जो मैच वानस्तान के साथ हुआ था तो देखो पता था कि हम जी जाएंगे एंड वल्वी बाल पे भी हम हैं वो विन किया है हमेरे वेरी फाइट वेरी गुट पाकिस्तान अभी तक बैट्समें 360 कहले वाला कि नहीं ला पाया विर यृट को यृट को आ विराद कोली से आप ना सिर्फ पाकिस्तान को बलके पूरी दुन्या के प्लेयस को आप विराद कोली से पैस्टी को आप Canal आप निका सकते हैं बाकी आप का नहीं के इस तरह काम無やって यृटughter कि कि ठीकितू सिसेजिश्चिका प्रिए हमारे भारा आज है लेकिन बात फिर वो यह आजाती है कि वो हार्ड इटर नहीं है टीटवन्टी में डिमांड हार्ड इटिंग की कि बाल को बाइर फैंका जाए ग्रोंड से तो उमीद कर सकते हैं इंशालला नैश्ट वार को अध्या भिमारे पास्या भी आई हैं अकूर ब्लया तुम्हार करें तर्य जैशी नोगीं घंटिशन को मैसी देना चाहंगी चैलें आगए बढ़ें और उपने जाना करें देखे ना पाकिस्दानी टीम के पास ऐसे कुई अग्रैसिव लिगस्विक नेगैसिन आतना है यह पाकिस्दान टो टोड़ा आप अपने घ्रैसिव बैस्टमेन पर फ्ल्हा oh अगर वो करते हैं तो बहुत अच्छी क्रिकर्ड पाकस्तान में भी जैसे बोलिंग टैग हमारा अच्छा इस तरह बैटिंग टैग में हमारा बन सकता है और रही बात है हमारे जो इंडिया हमें मैंसे पहले ही पता था के विराद को लिए चलना ही चलना हम इसके लिए होंवर तो करकी गए थे कर से पर थोड़ा से शाहिंशा फृति से बोलिंग थोड़ी सीम इस स्टेंडर सेंडिंग होगी बोलिंग अच्छी हुए ने सीम शाने जैसे बहुत अच्छी अपने ओवर किये पाकस्तान तो त्यारे कर गई थी लेकिन वराड को लिए आउटो स्लेबर स सागरिस का पता कोई नी था जूसने हरी स्टेट चका माड़ा वो उसने मैच कहा मैच के हलाहती जजबाद बलगी हलाहती बलगी मैच के वाई